हेलो दोस्तों, नमस्कार, स्वागत है आपका Uttarakhand Gk very easy tricks में। तो uksssc का एक लेटेस्ट नोटिफिकेशन आया है दोस्तों, आप देख सकते हैं डेट 9 अक्टूबर 2020 को। अभी थोड़ी देर पहले ही uksssc ने अपनी ऑफिशियल वेबसाइट पर ये नोटिफिकेशन अपलोड किया है, जो कि संबंधित है दोस्तों आप लोगों के डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के संबंध में। यानी कि uksssc के द्वारा कुछ जो एग्जाम्स कराए गए थे जिनका रिजल्ट जारी हो गया था और डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन नहीं हो पाया था, उसमें डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन की डेट जारी कर दी गई है। इसी के साथ साथ में दोस्तों कुछ ऐसे एग्जाम्स भी थे जिसमें वेटिंग लिस्ट जारी की गई है, तो उनकी भी डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन की तिथि uksssc के द्वारा जारी कर दी गई है। यानी कि आप कह सकते हैं अभिलेख सत्यापन हेतु विज्ञप्ति के नाम से uksssc ने ये ऑफिशियल नोटिफिकेशन अपनी वेबसाइट पर अपलोड किया हुआ है। बात करते हैं कि कौन-कौन से पदों के लिए आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होना है और क-, और कब होना है। अभी देखिए दोस्तों, हाल ही में रिजल्ट आया था किसका, वन उप निरीक्षक पुलिस, दूरसंचार पुलिस का अभी हाल ही में रिजल्ट आया था। कब? 23 फरवरी 2020 को उसका एग्जाम हुआ था, अभी एक महीने पहले ही उसका रिजल्ट आया था दोस्तों। तो आपका उसका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन है कब? 23/10/2020 को, यानी कि 23 अक्टूबर 2020 को दोस्तों आपका उसका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन है, ठीक है। और ये आपका फर्स्ट डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन ही है, क्योंकि अभी उसका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन हुआ नहीं है। इसी के साथ साथ दोस्तों बात करें हम क्या, क्रीड़ा सहायक, क्रीड़ा सहायक का एग्जाम हुआ था 19 मई 2019 को, और इसी के साथ साथ जी दोस्तों क्रीड़ा सहायक में फोर्थ वेटिंग लिस्ट जारी कर दी गई है, यानी कि चौथी वेटिंग लिस्ट यहाँ पर जारी कर दी गई है। और आपका जो भी इसमें क्वालिफाई हुए हैं उनका 22 तारीख को डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा। ऐसे ही सहायक लेखाकार की बात बारे में बात करें, इसका एग्जाम भी 19 मई 2019 को ही हुआ था। इसकी भी दोस्तों सेकंड वेटिंग लिस्ट जारी कर दी गई है और इसका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन भी आपका 22 तारीख को ही होना है, इसी महीने अक्टूबर में। इसी के साथ साथ दोस्तों मैकेनिक का एग्जाम भी 19 मई 2019 को ही हुआ था, इसकी थर्ड वेटिंग लिस्ट जारी कर दी है और आपका इसका एग्जाम होना है 22 तारीख को ही इसी महीने, ठीक है, 22 अक्टूबर को। इसी के साथ साथ दोस्तों सहायक भंडारपाल का एग्जाम पेपर भी कब हुआ था? 19 मई 2019 को ही हुआ था। इसका भी आपका थर्ड वेटिंग लिस्ट जारी कर दी है और कब है आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन, वो है 22/10/2020 को। और इसी के साथ साथ वैयक्तिक सहायक या आशुलिपिक का जो एग्जाम पेपर हुआ था 6 नवंबर 2016 को, उसका भी थर्ड डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन 22/10 यानी कि 22 अक्टूबर को ही आपका होना है। तो जो भी वेटिंग लिस्ट वाले थे दोस्तों उन सभी का डीवी आपका या डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन या अभिलेख सत्यापन कब होना है, 22/10/2020 को होना है, यानी कि 22 अक्टूबर को होना है। और जो हमारा उप निरीक्षक पुलिस है या दूरसंचार पुलिस है उसका जो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन है वो आपका होना है कब दोस्तों, 23/10/2020 को, ठीक है। और इसका रिजल्ट हाल ही में 21 अगस्त को जारी किया गया था। तो दोस्तों अगर आपका भी इनमें से किसी में भी सिलेक्शन हुआ है, क्रीड़ा सहायक वेटिंग में नाम आया या कहीं पे भी नाम आया है, या पुलिस दूरसंचार में काफ़ी सारे दोस्तों का हमारा सिलेक्शन हुआ था, तो उन सभी लोगों को हार्दिक शुभकामनाएं। आप लोगों का डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए डेट यहाँ पर आ गई है 22 अक्टूबर और 23 अक्टूबर को, ठीक है। और यहाँ पर आप बाकी चीज़ें पढ़ सकते हैं कि सूचित किया जाता है कि उत्तराखंड अधीनस्थ सेवा चयन आयोग द्वारा विभिन्न पद कोडों में 19 मई 2019 को परीक्षा कराई गई थी। इसी के साथ साथ में दोस्तों 23 फरवरी 2020 को परीक्षा कराई गई थी, जिसमें से 19 मई 2019 को जो परीक्षाएं हुई थी उसकी वेटिंग लिस्ट जारी कर दी गई है। और इसी के साथ साथ 23 मई 2020 को जो भी परीक्षा हुई थी उसकी डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन की तिथि और वेटिंग और वो जारी कर दिया गया है, ठीक है। सभी चीज़ें यहाँ पर लिखी गई हैं आपको। साढ़े नौ बजे आपको कार्यालय में पहुंच जाना है दोस्तों, यूके ट्रिपल एस सी के कार्यालय में, जिनका भी इसमें सिलेक्शन हुआ है। तो सबसे पहले बात करते हैं दोस्तों सहायक भंडारपाल में जो वेटिंग में नाम आया है वो आया है रमेश चंद्रा पंत जी का, ठीक है। तो इनका डीवी होना है सहायक लेखाकार, सहायक भंडारपाल में, ठीक है। और ये भी शायद 2019 में ही पेपर हुआ था, मई उन्नीस उन्नीस मई को ये पेपर हुआ था। इसी के साथ में अगर हम बात करें मैकेनिक, तो मैकेनिक में काफ़ी सारे लोगों के वेटिंग लिस्ट में नाम आए हैं। साजिद हुसैन, वसीम अख्तर, नीरज चिमवाल, मनोज सिंह, सलमान, धर्मेंद्र, संदीप कुमार, हरिदास और पिंकी। आप सभी लोगों का इसमें डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा बाईस तारीख को, ठीक है। तो आप साढ़े नौ बजे आयोग कार्यालय में पहुंच जाइएगा अपने उचित डॉक्यूमेंट लेकर, ठीक है। इसी के साथ में बात करें कि दोस्तों क्रीड़ा सहायक में भी प्रदीप सिंह जी का सिलेक्शन हुआ है, ठीक है। और जनरल में देखिए पैंतालीस मार्क्स में इनका सिलेक्शन हुआ है क्रीड़ा सहायक में, ठीक है। तो सभी को शुभकामनाएं, इनका भी बाईस तारीख को ही डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा। इसी के साथ साथ सहायक लेखाकार में मीनाक्षी वर्मा जी का और संदीप सिंह जी का दोनों का सिलेक्शन हुआ है, ठीक है। और इनका भी डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन बाईस को ही होना है, ठीक है। इसी के साथ साथ हम बात करें ये जो दूरसंचार पुलिस वाला जो एग्जाम पेपर है, दूरसंचार पुलिस वाला, तो दूर, दूरसंचार पुलिस का भी दोस्तों आपका रिजल्ट पहले आ चुका है और तेईस तारीख को आपका उसका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होना है। इसी के साथ साथ दोस्तों आज से कुछ दिन पहले ही मैंने वैयक्तिक सहायक और आशुलिपिक की वेटिंग लिस्ट के ऊपर वीडियो बनाई थी कि उनकी टाइपिंग भी होनी है और वेटिंग लिस्ट भी उसकी आ गई है। तो टाइपिंग से पहले उनका क्या है दोस्तों, शायद वेटिंग लिस्ट नहीं, उसमें से कुछ लोगों का सिलेक्शन हो गया था, सिलेक्शन हो गया था टाइपिंग के बाद में, तो उनका भी डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन आयोग के द्वारा कराया जा रहा है। तो सभी जो चयनित अभ्यर्थी हैं सभी को हार्दिक शुभकामनाएं, जिनका वेटिंग में नाम आया है उनको भी हार्दिक शुभकामनाएं, ऑल the best. आप लोग अच्छे से जाइए, डीवी करिए, अपने सारे डॉक्यूमेंट रेडी करिएगा। आयोग के द्वारा जो भी आपको फॉर्म फॉर्मेट दिया जाता है और आपके कुछ भी डॉक्यूमेंट अगर दोस्तों इनकम्प्लीट हैं तो आप उन्हें पहले कंप्लीट कर लें और जल्दीबाजी वहां पर ना दिखाएं। अगर कोई भी डॉक्यूमेंट आपके पास इनकम्प्लीट है तो आयोग में जाके खुद उनसे समय आप मांग सकते हैं, आयोग खुद आपको दस से पंद्रह दिन का समय दे सकता है। और जो भी आपके पुराने डॉक्यूमेंट्स है सभी चीज़ों की आपको जीरोक्स कॉपी आप करा के ले जाइएगा और बाकी जो भी अधीनस्थ सेवा चयन आयोग का आपको फॉर्म फॉर्मेट मिलेगा उसे अच्छी तरीके से भरिएगा और सारी जानकारी आपने बिल्कुल सारे डॉक्यूमेंट्स के साथ जाइए। ऑल the best सभी को, thank you, thanks for watching video, see you next time.